पैसे ही का तमाम ये कंगो दिवार है जैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माले नमस्कार मैं हूँ शुभम शंकधर स्वागत है आपका मनी नाइन के स्पेशल शो मनी सेंट्रल में आज की बड़ी खबरों पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़े हैं मनी नाइन के एडिटर अंशुमान तिवारी जी सर स्वागत है आपका शो में शुरू करते हैं मनी सेंट्रल और देखते हैं क्या है प्रोग्राम में आज खास सबसे पहले आप देखेंगे स्टार्ट अप स्टॉक्स पर एक स्पेशल रिपोर्ट बाजार की गिरावट में कहां खड़ी है स्टार्ट अप चर्चा होगी इसके बाद शेयर बाजार पर अर्थवेवस्था में रिकवरी पर एलाइसी के आईपी ओपर और चीन पर बढ़ती निर्भरता पर इसके बाद होगा बजट सेंट्रल जिसमें आज हम देखेंगे सीनियर सिटीजन्स की उम्मीदें और विक्रम बेताल से सुनेंगे उनकी नई नोगजोग नई कथा बजट से पहले शेयर बाजार में भगदर सी मची है पांच दिन में निवेशकों के 20 लाख करोड रुपे से ज़्यादा डूब गए जानना जरूरी यह है कि उन स्टार्टप्स आईपी ओ का क्या हुआ जिन्नोंने पिछले साल सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटो नी थ बाजार, नाइका, कार्ट्रेड जैसे तमाम स्टार्टप्स जिनके आईपी ओपर निवेशक लट्टू हुए जा रहे थे अपने अल्टाइम हाई से 52 फीसदी तक नीचे हैं अल्टाइम हाई मतलब शेयर का अब तक का सबसे उपरी भाव यानि अगर आपके बन में आईपी ओपर दाव ना लगा पाने का मलाल है तो बाजार में आपके लिए सेल लगी है स्टार्टप कम्पनियों के लिस्टिंग के साथ शेयर बाजार में नए युक की शिरुवात हुई थी लेकिन ओने पॉने वैलुईशन के हवा से भरा गुबारा अब पिचकने लगा है शेयरों में इतनी गिरावट के बाद भी विशिशक ये वैलुईशन पर सवाल खड़े कर रहे है किया चोकसी शेयर इन सेक्योरिटीज के प्रभध निदेशक देवेइन चोकसी कहते हैं स्टार्ट अप्स मुनाफ़ा कमा नहीं रहे फिर भी इतने बहंगे वैलुईशन पर बिक रहे हैं अब निवेशकों को पैसे की जरूरत है या बाजार में बिक्वाली हावी है नीचे है जबकि स्टार्ट अप्स पूंजी के दुश्मन बने हुए हैं चलते चलते सुनिए सबसे जरूरी बात Association of Mutual Funds in India ने 5 जन्वरी को Large Cap, Mid Cap और Small Cap कमपनियों का नए सिरे से वर्गी करण किया था इस फेर बदल में Zomato, Naika और Paytium जैसे स्टार्ट अप्स को Large Cap की श्रेनी में रखा गया ये फेर बदल 6 महिने में होता है आपके लिए जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि Mutual Funds कमपनिया इसी वर्गी करण के आधार पर खरिदारी करती है यानि आपने सीधे स्टार्ट अप के IP में पैसा नहीं भी लगाया हो तब भी हो सकता है कि इस गिरावट की चोट आपकी जेब तक पहुँची होगी क्योंकि स्टिप के जरीए आप Equity Mutual Fund में जो पैसा लगा रहे हैं वो इस रास्ते इन स्टार्ट अप्स में पहुच गया था इडिलवाइस के एक रिपोर्ट के मताबिक Policy Bazaar वाली PB Fintech में सबसे ज्यादा 1350 करोर रुपे Mutual Fund कंपनियों ने लगाए थे बेटियम में भी 980 करोर का नवेश Mutual Fund से आया था तो जनाम मनी ना इनकी सला है कि अगर आप Mutual Fund के रास्ते भी शेह भाजार में नवेश करते हैं तो अपने पोर्टफोलियों को एक निश्चित अंतराल पर चेक करते रहे और स्टार्ट अप्स की वालुएशन पर दुन साफ ना हो जाने तक सोच समझ कर ही नवेश कीजिये ये बड़ा रोचक है इन स्टार्टफ को आप भारत में स्टार्टप की क्रांती कताऍे कह सकते हैं नाम से लोगों से पैसा जुटाया गया सर अब ये स्टार्ट अपस अगर अपने लिस्टिंग से देखी अपने all time high से देखी आधे रह गए हैं लेकिन अभी भी valuation पर जो सवाल थे वो जसके तस खड़े हैं कि अभी भी इनकी valuation attractive नहीं है शुबो बाजार में बड़ी दुविदा है हलाकि बाजार में गिरावट है जिस पर मागें चर्चा करेंगे पर start-ups को लेकर क्योंकि start-ups एक बिल्कुल नए किस्म की चीज थे भारती बाजारों के लिए भारती बाजार के निवेशक आम तोर पर brick and mortar company ओं में निवेश करते हैं के से ग्रहक का base built करने के लिए एक start-up company discounts देती है ये सारी theories start-up IPO के दौरान दी गई थी अब जो दुविधा आपके दिबाग में है शुभम वही सवाल बहुत सारे लोगों के दिमाग में और मेरे दिमाग में भी है कि वो सारे विशेशक ये वो सारे brokerage house जो आज से छे महीने पहले तक इने best valued stock बता रहे थे इन में खरीदारी की labying कर रहे थे इनके बारे में reports लिक रहे थे उसमें से अधिकांश लोग अब ये कहने लगें कि इनके valuations बहुत जादा है और अपने valuation से नीचे आ गए अब एक सामाने निवेशक है तो उसके लिए बड़ी दुविधा की बात है कि उसने जिसकी बात सुनकर इस share stock को खरीदा होगा वही उसे 6 महीने बाद ये बता रहा है कि ये तो valuations बहुत जादा है और ये सोने जैसी company नहीं है ये महँगा माल है ये महँगा माल है तो इसको हम पहले बेच लेंगे अब यहां से दो बड़े सवाल खड़े होते हैं इस start-ups के साथ पहला सवाल ये खड़ा होता है कि अगर इनके valuations बहुत हाई थे तो क्या इनका ideal valuation होना चाहिए ये कौन बताएगा अगर हम बाजार की price discovery के सिधान पर विश्वास करें तो अभी मैं पता नहीं कि बाजार इस बाजाद शेर बाजार के संदर्व में, start-up बाजार के संदर्व में नहीं, start-up के बाजार में किसी भी start-up के business model रेविन्यू माडल की गणना बिल्कुल दूसरे तरह से होती है, पर share बाजार के संदर्व में start-up company के valuation और उनके फायदे को लेकर एक पुनरविचार एक किसम क बाजार का revaluation शुरू हो चुका है, market के अंदर, लोगों ने नायका को, लोगों ने जमटो को, लोगों ने policy बाजार को, car trade को नए सेरे से देखना शुरू कर दिया, यह वो लोग हैं जो आज से 6 महीने पहले तक मान रहे थे कि भारत के भविशी की सबसे बड़ी company होने वाल में हम स्वीगी जमेटों से खाना मगाते हैं, लेकिन हम निवेश कहीं और करते हैं, तो यह ऐसी company में निवेश करने का मौका होगा, ऐसे startups में निवेश करने का मौका होगा, जिने आप इस्तिमाल करते हैं, लेकिन अब वो सारी theories कहीं ना कहीं उनकी जड़ें जो हैं, दीव इतनी चौड़ी गिरावट थी, फिर यह recovery कैसे, अब यह खरीद कौन रहा है दर्सलों? इस startup जिस class को economy में जिस हिसे को service देते हैं, वो कितना बड़ा हिस्सा है, क्या जिसके लिए वो startup खोला गया है, उनका एक बड़ा हिस्सा बाजार में है, क्या लोगों की purchasing power इतनी है, कि वो इसमें लगातार इनका इस्तेमाल करते रह सकते हैं, यह सामाने चीजे हैं, जो शाय evaluation को बताने वाले लोग भी हैं, नुसरे सवाल पर आते हैं, खरीद कौन रहा है, और यही बड़ी दिल्चस्प बात है कि भारती शेयर बाजार में गिरावट इस्ताई नहीं होगी, और आगे भी आने वाले समयमे में नहीं होगी, तो जो लोग डर रहें उन्हें डरने की नहीं है, बाजार में भगदर होगी, बाजार में 78% की गिरावाट ऊपर के लेवल से आएगी, तो अब अविक सी बात है, खरीद कौन रहा है, दरसल हो यह रहा है कि भारती शेयर बाजार में छोटे निवेशक और खास्तावर से जो म्यूचल फंड्स हैं, बड़े स्टेक उसे निवेश करेगा ही, चाहिए जिस वैलिवेशन पर उसको स्टाक्स खरीदने के लिए मिलें, अगर नीचे के स्थर पर मिलेंगे तो भी उपर के स्थर पर भी मिलेंगे, क्योंकि और कोई रूसरा रस्ता नहीं हो, पैसा उनके पास, वही उनका रॉमेटीरियल है, वही स्टाक्स को, जो अपने 200 दिन के डेली मूविंग एवरेस से नीची हैं, जैने स्टाक्स को FPI बेच रहे हैं, विदेशी निवेश एक बेच रहे हैं, उन्हें आखिर DIA खरीद क्यों रहे हैं, खरीद इसलिए रहे हैं, क्योंकि उनके पास हम और आप पैसे लगातार भेज बेच रहे हैं, बेच रहे हैं, और इतना फ्लो है SIP का, इतना पैसा SIP में है, 2021 में SIP के जरिए स्टाक मार्केट में 14 लाग करोर का निवेश हुआ था, और बीते चार महीने में 10,000 करोर के करीब आया है, और बाजार में रोजाना SIP के जरिए करिए 375 करोर रुपए का रहेगा, उन्हें मानना चाहिए कि हमेशा जबाजार एक सर्टेन लेवल से नीचे आता है, तो खरीद वापस आ जाती है, लेकिन एक चिंता की बात है, जो हम अगले सवाल पर आते हैं, जिसमें हम बात करेंगे, बिलकुल, बाजार की जो गिरावट है, ये काफी गहरी है, 200 दिन का जो मूविंग एवरेज है, वो BSC की टॉप 500 में से करीब-करीब 200 कमपनियों का 200 दिन के मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहे हैं, इसका मतलब यह है, कि जो लंबी अवधी के नजरिये से बाजार में पैसा लगाए बैठे थे, वो भी मुनाफ़ा वसूल कर रहे हैं, अब हम बात करते हैं, बाजार के करेक्शन की, अगर हम यह बाजार के करेक्शन को यह समझें, कि बजट करीब है, हम तो प्री बजट रैली का इंतजार कर रहे थे, बाजार में बातने चलनी थे, प्री बजट रैली आएगी, बट यह तो बजट से पहले प्री सामने मैकुर ेकानिमी के नमबर उपलब्द है आपके सामने अब तो सेकंडरी लेवल का डेटा कंजोंशन का कितन बाइक भी कर Scκι मैं। और एकानिमी की सहत को लेकर नब्स को लेकर उसका रिपलड की में सरकार के हाथों में कितनी सीमा है सरकार का हाथ कितने बंधा हुआ है फिसकल डेपसिट के नजरिये से अर्थवस्था में पैसे डालने के नजरिये से ये भी बाजार को पता है बीसलाग करोण रुपए के रुपए का आत्मिन रुपर पायके जो अधिकतम डिट है क्रेडिट लिंग था उसका भी कितना असर हुआ एकॉनमी को र कर सकता है बाजार को एक एक रैशनल ढंग से बजट को देखने की आदत पड़ गई है मतला बजट में कोई भूद बड़ा रिफॉर्म नहीं आना था और अगर हम पिछले बजट के साब से देखे तो शार पिछला बजट रिफॉर्म के लिहास सबसे बड़ा बजट था श की दरिश्टी से बात की जो मिचल फंड में पैसा लगाते उनके लिए डरने की कोई परिस्तिती नहीं है क्योंकि वो पैसा भेज रहे हैं और उनका मिचल फंड खरी देगा और वो एवरेज आउट करेगा इसलिए आपके रिटरंस को बनाय रखने की कोशिस करेगा वह बा दिन का मूविंग एवरेज ये बता रहा है कि बाजार के अंदर कुछ गहरे दवाव बने हुएं आम तोर पर चार्ट पढ़ने वाले लोग बाजार के भविश्य की दिशाव से निधारित करते हैं हम भी चुकि स्टॉक मार्केट पर बात कर रहे हैं तो हम भी उन लेविल की चर्चा कर लें तक्निकी चार्ट में यह माना जा रहा है कि निफ्टी के लिए अगला सपोर्ट लेवल 6,009-6,800 के पास है हमने देखा यहीं से इसके ऊपर से थोड़ी सी रिकावरी जब आज दो पहर में रिकार्ट कर रहे हैं तो इसी लेविल से ऊपर थोड़ी सी खर आरदेनी और बजट तक बाजार का मिज़ाज समझना होगा कि बुलरं जब भी होती है मारकेट में तो मारकेट में वालेटिल्टी बहुत कम होती है उतार चलहो कम होता है हमने पूराने आख़ों से देखा है कि अगर बाजार सीधे तेजी की तरफ जा रहा होता तो उतार चड़ाओं की प्रक्रियाँ थोड़ी कम रहती हैं कि बाजार में एक सेकुलर चेंज आता है लेकिन जब बाजार निचले लेविल से लडखाने लगता है तो वालेट्रिलिटी जाधा बढ़ जाती है तो फिलाहाल अभी जो 200 दिन का डिमे हमें बता रहा है या हमें जो निफ मार्केट हमेशा तेजी वाले मार्केट से गिरावट वाले मार्केट से जाधा खतरनाक होता है बिल्कुल क्योंकि वहां पर एक डिरेक्शन नहीं है जहां आप सीधे सौधे खड़े कर सकें अगर बाजार में तेजी है तो आप खरिदारी करके चल सकते हैं लेकिन जब उत इसा मान सकते हैं खबरों के नजरिये से इसे पढ़ सकते हैं लेकिन आज एक ऐसी सूचना आर्थिक हलकों से लेकर शेयर बाजार पर तैरने लगी जो इस रंग में भंग डालने जैसी हो सकती है सूचना क्या है यह भी समझते है और इसका असर क्या है ये भी सर पहले वह यह सूचना हमारे लिए भी जो हम लोग करीब से लाइसी के आई प्यू के हर छुटी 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 ख़बर को फालो कर रहे हैं मनिनाइन पे लगातार हम पैकेज़स में दिखा रहे हमारे लिए भी चौकाने वाली सूचना थी और यह सूचना वितमंतराले कहल को में थी पिर आज कुछ अख़वारों में प्रकाशित हुए और यहां से घूम करें मुंबई के शेर बाजार तक पहुँच गई वो सूचना ये थी कि सरकार ने जो बजट का रिवाइज इस्टिमेट तिया है जिसे वो एक तारीक को फरवरी को संसद में पेश करेगी उस मार्च तक LIC की विक्री करना या LIC का विनिवेश कम्पलीट कर पाना और LIC को लिस्ट कराना संभव नहीं है ये भी संक्यत है कि कोशिस इस बात की है कि 31 मार्च तक किसी तरह LIC को को लिस्ट करा कर उसका विनिवेश पूरा कर दिया जाए लेकिन अगर वो नहीं होगा तो तो बजट के actual estimates आएंगे मतलब इस बजट के बाद अगले बजट के estimates आएंगे आएंगे उन में उसे शामिल किया जाएगा अब ये खबर कई तरीके से काफी खलबली मचाने वाली खबर है हम समझ रहें इस बात को ये खबर इसलिए खलबली मचाने वाली है कि एक तो जो है जो एलाइसी का policy holder है 32 करोर उनकी तुमीदे हैं सरकार के घाटे के आकड़े को देखने वाले लोगों को लोगों की निगाहें इस बात पर थी कि क्या लाइसी की प्रोसीड से साल आ जाएंगी और अगर आ जाएंगी तो सरकार को राजकोशी घाटा कम रखने में मदद मि सब्सक्राइब करें लोगों की संभावनाय थी यह सब कुछ लड़ खडाता हुआ दिख रहा है अब दो तरीकी की खबरें हमारे पास है एक खबर यह है कि सरकार शायद एलाइसी के आईपियों का एक कारिक्रम बजट में घोशित कर सकती है और यह खिसकर अगले वित्तव वर्ष की शुरुवाती दिनों की तरफ पहुंच सकता है और दूसरी खबर यह है कि सरकार पूरी ताकत से इसे 31 मार्च तक लिस्ट कराने की कोशिस करेगी और उसमें वही सबसे बड़ा सवाल है क्या भी तो मतलब पहली लाइन भी नहीं लिखी गई आईपियों की की आई budget पर उसका क्या असर पड़ेगा तो असर यह पड़ेगा कि सरकार का todays investment कम रह जाएगा हुझा कमाई कम होगी सरकार और करज लेगी मतलब महगाई बढ़ेगी और करज लेगी यानि कि ने टेक्स लद सकते हैं सर एक और सवाल यहां पर यह है कि बाजार में गिरावट है बाजार में जो महौल है हम देख रहे हैं कि पिछले पांच दिरों में बीस लाग करोड निस लाग करोड की पूजी स्वहा हो गई इस महौल में LIC का IPO लाना क्या ठीक होगा अगर बाजार म के छोटे इन्वेस्टर से लेकर बड़े इन्वेस्टर तक क्योंकि देश की सबसे बड़ी बीमया कंपिनी है फ्यूज इन्वेस्टमेंट है उसका निवेश करने को तियार होंगे बाजार में गिरावट और उतार चढ़ाओ का सेंटिमेंट पर थोड़ा असर जरूर पढ लेगी इसे देखकर देखकर यह मुझे नहीं लगता लेकिन यह एक बड़ी नसीहत है जिस पर लगातार हमें समझना चाहिए कि सरकार अपने बजट का प्रबंधन कैसे करती पिछले दो साल में स्टार्ट अप से लेकर ब्रिक अंड मोटार कंपनी तक शुभम पता नहीं क अपस पूरा साल निकाल दिया और हम साल के अंत में खड़े हैं बाकी आई प्यो लिस्ट होके बिक के सेल होके उनके प्रमोटर्स अपनी स्टेक सेल करके 50% लेवल पर आ गए और सरकार जो इसमाल इंवेस्टर की दरश्ट से अपने फिसकल लिपसिट को बेटर करने की सबसे महत्तुपूर्ण बात भारत के बीमा बिजनिस में ट्रांसपरेंसी लाने की दरश्टे से लाइसी का आई प्यो और बाकी सब सारी चीज़ों को आप एक बर किनारे रख भी दें तो देश की सबसे बड़ी बीमा कंपिनी जिसका शेयर बाजार में सबसे बड़ा नहीं जा सका है तो बाजार में गिरावट उतनी बड़ी समस्या नहीं है जितनी जितनी चुनोती सरकार के भीतर काम करने के तर तरीकों की हैं जिसमें वो समय पर अपने फैसलों को लागू नहीं कर पाती बिलकुल चली अब हम लोग यहीं कह सकते हैं देर भले आएं दुर तरफ आंकड़े आ रहे हैं कि रेलवे के माल भाड़े में भी वैसी ग्रोथ नहीं आई जैसी पिछले साल आई थी और दूसरे कह रहे हैं कि विजली उत्पादन में स्थर्था बनी हुई है सर्य माजरा क्या है एक तरफ पॉजिटिव आंकड़े जो यह दिखा रहे हैं कि एकॉनोमी में रिकवरी आ रही है लेकिन दूसरे आखड़े उन्हें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं कैसे उलजी हुई कैसी है यह गुठ्थी यह अंतरविरोध है और भारत की अर्थवे उस्था के संदर्ब में जधा बड़ा है और जहां पिछले दिनों में भारत की रिकवर आउ में आम तोर पर एक सेक्यूलर रिकवरी दिखाई देती है पर आप यहां एक ही तरफ देखिए एक तरफ सरकार यह बताती है कि जिस्टी का संग्रे रिकॉर्ड है और इवे बिल में भड़ोत्री हो रही है दूसरी तरफ हुएल और नेसले और उनके नतीजे यह बतात है कि नहीं सरकार का टेक्स कलेक्शन बढ़ रहा है अब इसकी वास्तिविकता क्या सरकार इस पष्ट करे या नहीं नहीं लेकिन ऐसा समझ में आता है कि महंगाई बढ़ने के करना सरकार के टेक्स कलेक्शन में बढ़ोत्री हो रही है जो बात हमें जीडीपी में नमेनल जी नहीं बढ़ रही है और इसी तरह से आप बाकी चीओं को देख लें तो अगर हम इस पूरे आंकड़े को शुब हम डिस्टिल करें इसका आस्वन करें और इसे निचोड़कर इसका एपसलूट निकालें तो मैं दिख रहा है कि कंदम्शन का रिबाउंड नहीं हो रहा है खप सामान की विक्री वालियूम में बढ़ेगी लेकिन जो उपर और मिडिल लेविल के प्रोड़क्स की से उन में उतनी बढ़ुत्री नहीं दिखाई दे रही यह बात हमको हमें FMCG कंपिनियों के उससे दिखाई दिया बजट के संदर्म में महात्तोपूर्ण है कि क्या सरकार कंदम्शन को बढ़ाने के लिए लोगों के हाथ में कुछ पैसा रखने की कोशिस करेगी यह बात देखना होगा बजट के साथ बिल्कुल और अगर आपको याद हो तो कल हमने ICE 360 के एक सर्वे के जरीए भी आप लोगों को यह बताया था कि कैसे जो पिरामिट में सबसे नीचे लोग हैं उनकी आये उनकी जो खपत करने की ताकत है वो सिकुड रही है कम हो रही है और इसी लिए बजट की और वो सबसे रिकॉर्ड बन रहे हैं चीन सरकार के आकणों के अनुसार 2021 में भारत और चीन के बीच व्यापार 125 अरब डॉलर के पार पहुँच गया दूसरी तरफ एक ख़बर आई स्टार्ट अप से भारती स्टार्ट अप में चीन की कंपनियों के निवेश तीन गुने से जादा हो ग चीन के साथ हमेशा यह उलजन रही है चीन को लेकर पॉलिटिकल पॉस्चिरिंग और राजनीतिक रूप से चीन को को के को डील करना और चीन के साथ ट्रेड रिलेशन्स यह दोनों बिलकुल अपोजिटर हैं और यह में बार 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 जब बार जब भी इस तरीकी की सबीर पेश करता है अब जो आकड़े हमारे पास आये उनको देखना वह दिल्चस्पन पर भीतर से हम समझने की कोशिस करेंगे हमारे पास यह आकड़े आये कि चीन से भारत का निर्यात लगबख सो बिलियन डॉलर के आस पास पहुंच रहा है और यह उन सालों की बात है ज वह सारे क्षेतर हैं जहां भारत ने पिछले दो-तीन सालों में कोशिस की कि भारत में कैपेसिटीज बढ़ाई जाए इसके लिए इंपोर्ट ड्यूटीज भी बढ़ाई गई पी लाई जी स्कीमे भी लाई गई लेकिन चीन से इनका इंपोर्ट बढ़ते बढ़ते सो बिल अकड़ा और चौकाने वाला है जो स्टार्ट अप से आता है 2020 में हमने देखा था कि सडनली भारत के स्टार्ट अप में चीन के निवेश में गिरावट आई थी लेकिन 2021 में एकदम उसमें बड़ा बांस बैक आता है और वो करीब करीब जो आकड़ा उपलब्द है उस हिसा चौधा बिलियन डॉलर के आसपास का निवेश स्टार्ट अप में चौधा से पंदरा बिलियन डॉलर के आसपास का निवेश भारती स्टार्ट अप में चीन से आया है एक क्वालिटेटिव फर्ख है इस निवेश में और इससे पहले के निवेश में जो महत्तोपूर्ण ह समझना कि इससे पहले का जो चीन का investment भारती स्टार्टपस में था वो hard investment था hard investment वो निवेश होता है जहां startup में निवेश करने वाली कोई company या कोई venture capitalist उस startup की leadership लेता है commanding position लेता है उसके policy बोर्ड में आता है उसके policy making फैसलों को प्रभावित करता है पिछले दो साल में shift इतनी आई है कि अब चीन का investment soft investment है यानि पैसा तो चीन ने भारती स्टार्टपस में बहुत ज़्यादा लगाया है पर भारती स्टार्टपस ने शायद सरकार की तरफ से जो चीन को लेकर सकती दिखाई गई है या सरकार चीन को लेकर प्रत्यक्ष्प से दिखाने की कोशिस कर रही है कि हम उनके निवेश को सीमित कर रहे है उसका नतीजा है कि भारती startups में चीन का निवेश soft investment है यानि वो commanding position में नहीं है वो bold में position में नहीं लिये हुए लेकिन अगर आप उनके net stakes देखें भारती startups में पैसा देखें लगाया हुआ तो वो भूतेजी से बढ़ा है और यह हमें इस बात के परती फिर संकेत करता है कि भारत के startup की करांती भारती पूंजी पर नहीं है भारती startup की करांती विदेशी पूंजी पर केंदरेत है और उसमें खासवर से चीन की पूंजी पर केंदरेत है क्या budget सामने आ रहा है वो यह कोशिस करेगा कि भारत के स्टार्टस भारती फंड से फंड हो, भारती पूंजी से आगे बढ़ें और उनमें भारती पूंजी आए, इसका कोई स्ट्रॉक्चर बनाया जाए, यह मैं नहीं दिखता है, लेकिन चीन पर टिक टॉक से लेकर और चीन के अप्लिकेशन पर पावंदी के बाद हम समझे कि अगर सेटरडे संडे जोल दीजिए तो सौचुटी हो गई और 365 दिन होते हैं साल में, 100 हटा दी वज़े 265 दिन और 268 राउंड फंडिंग हुई, यानि हर दिन एक स्टार्ट अप में चीन का फंड आ रहा है, छोटा था सवाल, छोटा था जवाब चाहूंगा कि चीन एक कर कैसे लेता है, एडवांटेज क्या है, इंडिया ने इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी, यहां कंपनियों पे छापे मारी हो गई, एब बैन हो गए, यह भी दिखा, आत्म निर्भरता की संकल्प भी हो गए, उसका चीन के पाथ ऐसी क्या एडवांटेज है कि वो फिर भी हावी होता चला जाता है, यह समझना भारत के और चीन के प्रतिस परदा के लिहां से जरूरी है, पर हम एक चीज जिसमें और आंकला जोड़देना जरूरी है, कि चीन ही नहीं, भारती स्टार्ट अप्स में, जो समना का कि विदेशी पूंजी पर भारती नहीं हुए है, स्टार्ट अप्स में, अब दूसरी चीज है कि भारती बाजार में, यह समझना बहुत दिल्चस्प पर बहुत पेचीदा उल्जन है, कि पिछले 3-4 साल में भारत ने चीन से आयातों पर इंपोर्ट ड्यूटी भी बढ़ाई, इंटी डंपिंग ड्यूटी बाजार भारती कंपिनियों को सस्ता कर्ज देकर, बाजार देकर, बजट से पैसा देकर, पिलाई में, फैक्टरी लगाने के लिए कह रही है, और यहां हमें दिखाई देता है कि भारत की सरकार, जितना इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाती है, चीन में लागत उतनी ही कम हो ज City तक देता हैО बिलकुली कई मामलों में चीन के बंदरगाहUं से भारत क बंदरगाह तक आने के सामान की लागत भारत में दो बड़े शहरों में भारत के कोने से दूसरे कोने तक सौरक से सामान भेझने की लागत से भी कम तो भारत जितने भी ट्रेड प्रोटेक्शनिस्ट मेजर लेकर आगे आता है चीन की लागत उतनी ही कम होती चली जाती है और इसलिए ड्यूटी बढ़ने के बाद भी भारत में इंपोर्ट बढ़ता चला जाता है क्योंकि फिर भी महेंगी इंपोर्ट ड्यूटी के बाद तम तो जो आप कहीं नहीं बना सकते है इसलिए आप देखिए कि छीन से जो इंपोर्ट का स्ट्रॉकटर में मशीनरी इनका इंपोर्ट बड़े पर प्यानिे पर होता और जो भारत के उतपादन उत्पादन में जन्काव इस्तेमाल होता है बिल्कुल चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने अगले सेग्मेंट की और बजट सेंटर आज बस इतना सा ख्वाव है में आप मिलिए सिनिया सिटीजन से और देखिए बजट से उनकी उमीदें क्या है भोपाल के रिटायर टीचर ओम प्रकाश कोरोना संकट के जल्दी खत्म होने के लिए लगातार ईश्वर से प्रार्थना करते रहे हैं कोरोना काल के पिछले दो साल उनके रिटायर्मेंट की प्लानिंग और बचत की योजनाओं के लिए बड़ा जटका साबित हुए अब दो साल हो गए लेकिन कोरोना काल अभी खत्म होता नहीं दिख रहा पिछले साल के बजट में वरिष्ट नागरिकों को कोई खास राहत नहीं मिली लेकिन इस साल के बजट में उन्हें कई उम्मीदे हैं मद्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को रिटायर लोगों या सीनियर सिटीजन्स के लिए सेटल होने के लिए अच्छा शहर माना जाता है ओम प्रकाश देश के उन करोणों सीनियर सिटीजन या बचत करने वाले लोगों का हिस्सा हैं जो पिछले कई साल से बजट में किसी खास राहत की उम्मीद लगाए बैठे हैं ओम प्रकाश को पेंशन मिलती है इसलिए उन्हें अन्य किसी सरकारी योजना का लाभ नहीं मिलता हलाकि बजट के प्रावधानों से ऐसे लोगों की बचत और निवेश पर बहुत फर्क पड़ता है पारिवारिक जिम्मेदारियों को देखते हुए उनकी पेंशन काफी नहीं है इसलिए वो पेंशन और निवेश की ऐसी योजनाएं चाहते हैं जिनमें हर महीने उन्हें अच्छा रेटर्न मिलता रहे कोरोना संकट की वज़े से रेटायरमेंट के बाद कुछ अतिरिक्त काम कर सकने की उनकी योजना भी कारगर नहीं हो पाई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में वरिष्ठ नागरिकों की जनसंख्या लगातार बढ़ रही है साल 2021 तक इनकी संख्या 19.4 करोड तक हो सकती है साल 2011 की जनसंख्या के मताबिक देश में 60 साल से उपर के सीनियर सिटीजन्स की संख्या करीब 10.30 करोड थी जो कुल जनसंख्या का 8.6% हिस्सा है पिछले दो साल के बजट में 75 साल से उपर के सीनियर सिटीजन्स को इंकम टेक्स रिटर्न दाखिल करने से छूट दे दी गई इसके तहट कहा गया के 75 साल से उपर के जो वरिष्ट नागरिक सिर्फ पेंशन और इंटरेस्ट इंकम पर निरभर हैं उन्हें आईटी रिटर्न भरने की जरूरत नहीं होगी लेकिन इंकम टेक्स के सेक्षन 194P के तहट बैंक 75 साल से उपर के ऐसे सीनियर सिटीजन का टीडियस काटेंगे टेक्स के लिहाज से भी 60 साल से उपर के लोगों को सीनियर सिटीजन कहते हैं सामानने लोगों की महज 2,5 लाख रुपे तक की आए ही टेक्स फ्री होती है इसकी वजह से 5 लाग तक की आये पर कोई टेक्स नहीं देना पड़ता। दूसरी तरफ सीनियर सिटीजन को 3 लाग रुपे की आमदनी तक कोई टेक्स नहीं देना होता। लेकिन सीनियर सिटीजन के लिए अतिरिक्त रिबेट का प्रावधन नहीं है। उन्हें भी 5 लाग रुपे तक की आये पर ही रिबेट मिलता है। अभी सरकार वरिष्ठ नागरिकों के लिए दो प्रमुख बचत योजनाएं चलाती है। प्रधानमंत्री वैवंदना योजना और वरिष्ठ नागरिक बचत योजना यानी SCSS प्रधानमंत्री वैवंदना योजना में 60 साल से उपर की आयूवाले सभी नागरिक 15 लाख रुपे तक का निवेश 31 मार्च 2023 से पहले कर सकते हैं। निवेश के आधार पर नागरिकों को 1000 रुपे से लेकर 9,250 रुपे परतिमहा तक पेंशन परदान की जाएगी। इसी तरह Senior Citizen Savings Scheme में भी निवेश के लिए 15,000,000 रुपे तक की सीमा है। Senior Citizen Scheme का भी ये लक्ष है कि वरिश्ट नागरिकों को 60 साल की उम्र के बाद नियमिताय का कोई साधन मिले। इसके तहट 7.4% सालाना ब्याज मिलता है और 80C के तहट Tax Lab भी लिया जा सकता है। Tax एवं निवेश एक्सपर्ट बलवंत जैन कहते हैं अभी Senior Citizens के निवेश के लिए कोई खास योजना नहीं है। केवल दो योजना हैं Senior Citizen Saving Scheme और परधानमंतरी वैवंदना योजना। इन दोनों में निवेश के लिए 15 लाक रुपे तक की सीमा है इसे बढ़ाना चाहिए। इसके अलावा Senior Citizen की 3 लाक रुपे तक की आय करमुक्त है लेकिन रिबेट आम लोगों की तरह 5 लाक रुपे तक ही मिलता है। इस रिबेट को बढ़ा कर 6 लाक रुपे तक करना चाहिए तभी वरिष्ठ नागरिकों के साथ न्याय हो पाएगा। ओम प्रकाश का ख्वाब बस इतना है कि सरकार कोई ऐसी नई निवेशी ओजना लेकर आए जिसकी वजह से उन्हें हर महीने अच्छी अतरिक्त आय हो सके। आज की भौत एक वादी दुनिया में सीमित पेंशन में गुजारा नहीं होता। इसके अलावा मेडिकल के खर्चे बहुत ज्यादा होते हैं। वो चाहते हैं सीनियर सिटीजन लोगों के लिए सुविधाएं बढ़ें और सरकार टेक्स में और राहत दे। वो चाहते हैं कि सरकार स्वास्थ सेक्टर पर ज्यादा खर्च करें। सर केस स्टेडी भले भौपाल की हो लेकिन सीनियर सिटीजन तो जंबो कश्मीर से कन्या कुमारी तक इंतजार करी रहे हैं बजट का। क्या उम्मीद हैं क्या आपको लगता है कि सरकार को उनके लिए करना जाएं। बहुत सीमित विकल्प हैं हमने देखा है कि बच्चतों के उपर सरकार के प्रोटसान लगातार कम होते चले गए हैं पिछले साल के में और जहां जहां बच्चते हो रही हैं वहां टैक्स पढ़ते चले गए हैं जैसे कि आप स्टॉक ट्रेडिंग पे देख लीजे सीनियर स सरकार को थोड़े समय बैठ करें सोचना चाहिए कि इतना बड़ा जो सीनियर सीटीजन्स क्लासे से दो चीजें चाहिए इसे फिक्स्ट इंकम के और ज्याधा विकल्प चाहिए सिवा केवल परधान मंतरी वयवंदना योजना सीनियर सीटीजन सेविंग स्कीम के अलावा इ हेल्थ इंशोरेंस के फायदेग सीमा के बादे नहीं मिल पाते हैं इनकी आयू के कारण और इनके लिए हिल्थ की कास्ट और चिकित्सा की कास्ट सबसे बड़ी है इस संदर में अगर बजट कुछ थोड़ा बहुत भी कर सकेगा तो उन प्रकाश जैसे लोगों के लिए कुछ करें चलिए अब मिली आप हमारे विक्रम बेताल से और आज समझे सरकार के खर्च का गणित आज विक्रम पहले से आकर पेड की नीचे बैठ गया था बेताल नौर्थ ब्लॉक के गलियारों में जहाकने गया था लौटते हुए उसने एक चकर संसत का भी लगाया और रास्ते में एक प्याला चाय का उठाया विक्रम को बेठा देख बैताल ने ठाका लगाया बड़ी जल्दी आ गए राजा तुम भाग लिये थे कल मेरे सवाल का जवाब दिये बिना पर आज नहीं छोड़ेंगे अरे क्या हुआ क्यों इतना भड़़ायो पिछली दफा आरे के खर्च को समझना बड़ा जरूंई है सरकार दो तरह से खर्च करती है एक पूजी खर्च और दूसरा अनुदान वेतान भत्ते आधी अरे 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 बेताल बेताल उलज़ाओ मत भाई आसानी से बताओ धीरज रखो धीरज बताते हैं आज मैं जाने नहीं दूंगा अरे सुनो ग्यान मद्दो खर्च के हिस्से में आती हैं सरकारी स्कीमे जैसे मनरेगा, मुफ्तराशन, स्वास्समंदी स्कीमे छात्र, किसानों, महलाओं के लिए अलग-लग स्कीमे सब सीडी भी इसी मद्द में है और दूसरा? दूसरे खर्चों में करमचारीयों की तंखा राज्यों को संसादन मोहिया कराने जैसे मद्द शामिल होते हैं यही नहीं, सरकार जो करजे लेती है न उसका ब्याज भी तो चुकाना पड़ता है ये भी इनी खर्चों में शामिल होता है सरकार के खर्चों को कैपिटल एक्सपेंडीचर और रेवेन्यू एक्सपेंडीचर के तोर पर भी तो बाटा जाता है बहुत सही राजा, तू भी सीग्या ये जवान हाँ, कैपिटल एक्सपेंडीचर यानि ऐसे खर्च जिनसे संपत्तियां खड़ी होती हैं और नौकरियां पैदा होती हैं रेवेन्यू एक्सपेंडीचर में सेलरीज, ब्याज जैसे मद आते हैं यानि कैपिटल एक्सपेंडीचर अच्छा और रेवेन्यू खर्च खराब हाँ, तु यारब इस बहस में ना पढ़, ये काम अर्थशास्तियों के लिए छोड़ दे अच्छा लेकिन ये तो बता दे बेदाल के सरकार को भी कर्ज पर ब्याज देना पढ़ता है मलब सरकार का कर्ज बढ़ना एक बड़ी दिक्कत है न सरकार पर जादा कर्ज होगा तो बाजार में पूझी कम होगी, ब्याजदरें बढ़ेंगी, रिजर्ब बैंक जाधा नोट छापेगा और कम समान के पीछे जादा पैसा यानि महंगाई तो यानि महंगाई सरकार की वज़े से बढ़ती है अरे राजा सरकार तुमारी जेव पर टेक्स लगाकर भी महंगाई बढ़ाती है इसका मतलब कर्जा लेगी सरकार और हमारे हाथ आएगी टेक्स और महंगाई की मार लेकिन बेताल भाई ये बताओ मैं एक कर्जा ले लूँ तो दूसरा कर्जा मिलना मुश्किल हो जाता है लेकिन ये सरकार हर साल इतना कर्जा कैसे ले लेती है बस यही ना पूछो गुरू फिर तुमने पूछा टिगड़ा सवाल और मैं चला तो ये था आज का मनी सेंट्रल आप अपनी प्रतक्रियाएं अपने सवाल और अपने सुझाओ जरूर भेजिए क्योंकि जो इस प्रोग्राम के प्रिड्यूजर है मनोज जी उन्होंने कहा है कि जो भी सुझाओ आएंगे वो ततकाल आपके इस प्रोग्राम में वो शामिल कर लेंगे लेकिन जाते-जाते एक जरूरी सुचना सोने से पहले प्रियंका संभव के साथ रात का न्यूस कैप्सूल मनी टाइंग वो लेना मत देंगे